नमस्कार, मैं हूं उषा कश्यप। स्वागत है आपका Hindustan Samachar के डिजिटल प्लेटफॉर्म HS NEWS पर। एचएस प्राइम में पेश हैं दिन भर की बड़ी खबरें, लेकिन उससे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। नागरिकता बिल के खिलाफ प्रदर्शन जारी, असम में अगले 48 घंटे तक बंद रहेगा मोबाइल इंटरनेट। नागरिकता बिल को लेकर झारखंड की धरती से pm modi ने दिया असम को मैसेज, बोले मुझ पर भरोसा रखें।
देश में एक विचित्र राजनीतिक माहौल बनाया।
झारखंड में आज तीसरे चरण का मतदान हुआ संपन्न। टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने भी डाला वोट। निर्भया के दोषी अक्षय की पुनर्विचार याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में 17 दिसंबर को होगी सुनवाई। कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी पटियाला हाउस कोर्ट में पेशी। अयोध्या फैसले के खिलाफ दायर की सभी पुनर्विचार याचिकाओं को सुप्रीम कोर्ट ने किया खारिज। सर्वोच्च अदालत ने रामलला के पक्ष में दिया था फैसला। झारखंड में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Congress पर जमकर साधा निशाना। देखिए क्या कहा pm modi ने।
देश में एक विचित्र राजनीतिक माहौल बनाया था, जिसके कारण घोषणा पत्रों पर, नेताओं के वादों पर देशवासियों का भरोसा करीब करीब उठ ही गया था, क्योंकि उन्होंने वही परंपरा पैदा की थी। लोगों को लगने लगा था कि नेता चुनाव के दौरान घोषणाएं करते हैं और फिर भूल जाते हैं। देश के लोगों में ये भावना भरने वाली Congress की परंपरा, Congress के कारनामे, Congress के इरादे, इसी के कारण स्थिति पैदा हुई है। Congress और जेएमएम और फिर उनके साथ आरजेडी और बचे खुचे वामपंथी जैसे इनके सहयोगी हमेशा यही करते रहे हैं। लेकिन साथियों, भाजपा ने सिर्फ छह महीने में दिखाया है कि संकल्प चाहे कितने भी बड़े हो, कितने भी मुश्किल हो, उन्हें पूरा करने के लिए हम दिन रात एक कर देते हैं।
संसद के दोनों सदनों में नागरिकता संशोधन विधेयक बिल पास हो चुका है, लेकिन पूर्वोत्तर के कई राज्यों में अभी भी इस बिल को लेकर विरोध प्रदर्शन जारी है। विरोध के दौरान असम के कई इलाकों में आगजनी की घटनाएं भी देखने को मिली। असम के ब्रह्मपुत्र घाटी में बिगड़े हालात पर काबू पाने में विफल रहे अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक मुकेश अग्रवाल और गुवाहाटी के पुलिस कमिश्नर दीपक कुमार को सरकार ने हटा दिया है। इसके साथ ही गुवाहाटी के चारों डीसीपी का भी तबादला कर दिया गया है। अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक मुकेश अग्रवाल के स्थान पर दिल्ली में प्रतिनियुक्ति पर तैनात असम के कैडर के आईपीएस अधिकारी जीपी सिंह को केंद्र सरकार ने गुवाहाटी भेजा है। मुकेश अग्रवाल को एडीजीपी पद पर स्थानांतरित किया गया है। 16 दिसंबर की उस काली रात पर फैसला आने वाला है। निर्भया के दोषियों को फांसी का खौफ सता रहा है। दोषियों की नींदें उड़ी हुई हैं, मानो उन्हें फांसी की भनक लग गई है। निर्भया के दोषियों की दया याचिका पर राष्ट्रपति का फैसला अभी आया नहीं है, लेकिन तिहाड़ जेल का माहौल कुछ बदल सा गया है। निर्भया गैंगरेप के तीनों दोषी अक्षय, मुकेश, मंडोली जेल से यहां शिफ्ट किए गए हैं। पवन को तिहाड़ जेल की नंबर दो के वार्ड नंबर तीन सेल में रखा गया है, जबकि चौथे कैदी विनय शर्मा को जेल नंबर चार में रखा हुआ है। सभी की नींद उड़ चुकी है। ये सभी ना केवल घबराए हुए हैं, बल्कि ठीक से खाना भी नहीं खा रहे हैं। नागरिकता संशोधन बिल को लेकर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने प्रतिक्रिया दी है। कल Rajya Sabha में नागरिकता संशोधन बिल पारित हो गया था। इस बिल में पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के गैर मुस्लिम शरणार्थियों को भारत की नागरिकता दिए जाने का प्रावधान है। पाकिस्तानी पीएम ने एक के बाद एक ट्वीट किए और बिल का विरोध जताया। इमरान खान ने एक ट्वीट में लिखा, मोदी के नेतृत्व में भारत व्यवस्थित तरीके से हिंदू एजेंडे की तरफ आगे बढ़ रहा है। सबसे पहले जम्मू कश्मीर से शुरुआत हुई, फिर असम के 20 लाख मुसलमानों की नागरिकता से वंचित कर दिया गया और अब नागरिकता संशोधन बिल पारित कर दिया गया है। नागरिकता संशोधन विधेयक पर बीजेपी सांसद आर के सिन्हा ने Congress पर निशाना साधते हुए पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के भाषण की सोनिया गांधी को याद दिलाई।
नॉर्थ ईस्ट में विरोध प्रदर्शन करवाया जा रहा है। कुछ वामपंथी उग्रवादी संगठन हैं और Congress के नेता लोग उसको शह दे रहे हैं। कोई भ्रामक तथ्यों को देके कोई ऐसा नहीं है जिससे नॉर्थ ईस्ट का कोई नुकसान होने वाला है इससे।
एक मंत्री के आवास पर हमला कर दिया है वहाँ पे प्रदर्शनकारियों ने।
देखिए, बात क्या है कि जो ऐसे राज्य हैं, भाषाई राज्य, चाहे वो बंगाल हो या असम हो या त्रिपुरा हो या मेघालय हो, जहाँ अपनी संस्कृति है और उस संस्कृति के प्रति बहुत उनकी भावना जुड़ी हुई है, वहाँ वो तत्काल उनके भावनाओं को उभार के गुमराह किया जा सकता है। वही किया गया है, लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि वो ज़्यादा टिकने वाली चीज़ है। भारत सरकार उपाय कर रही है।
सोनिया गांधी ने कहा है कि, कि कल का दिन काला अक्षर में लिखा जाएगा।
अब सोनिया अपना चेहरा काला कर ले, क्या दिक्कत है उसमें? सबसे बढ़िया तो वही रहेगा कि अपने चेहरे पे काली पोत लें। जो जवाहरलाल नेहरू ने कहा था 14 अगस्त 1947 को, वही पूरा किया है Amit shah ने, कोई दूसरी बात नहीं पूरा की है। वो 14 अगस्त की रात को जवाहरलाल नेहरू के स्पीच को पढ़ ले, क्या कहा है उन्होंने। उन्होंने कहा है कि हमारे भाई और बहन जो प्रताड़ना का शिकार होंगे, हम उनका स्वागत करेंगे और उनके लिए हमारा दरवाज़ा हमेशा खुला रहेगा। विभाजन से वो पीड़ित हैं, उनकी पीड़ा में हम शामिल हैं। ये कहा है नेहरू ने। क्या बात करते हैं लोग। उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा ने, जिसका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने अध्यक्षता की, उसमें डॉक्टर अंबेडकर, डॉक्टर देशमुख, इन सबों का प्रस्ताव है कि भाई ये नागरिकता का कानून जो बने उसमें खुली छूट दी जाए कि हिंदू और सिख, ये दो समुदाय के लोग जो हैं वो जब चाहें वो आके भारत में नागरिकता लें। अब तो Amit shah और नरेंद्र मोदी जी हिंदू और सिख के अलावे सोनिया जी का जो धर्म है ईसाइयत, उसको भी जोड़ रहे हैं और बौद्ध और जैन को भी जोड़ रहे हैं, उनको तो खुश होना चाहिए।
जेडीयू ने लोकसभा Rajya Sabha में समर्थन किया, लेकिन जेडीयू के जो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं प्रशांत किशोर, वो लगातार विरोध कर रहे हैं इस बिल का।
प्रशांत किशोर जी शायद दल के बाहर जाने का कोई उपाय कर रहे हैं, खुद ही सोच रहे होंगे।
झारखंड में रैली को संबोधित करते हुए रघुबर दास ने बीजेपी की जमकर की तारीफ, कहा बरसों से लटके काम को बीजेपी ने किया संपन्न।
हमारे लोकप्रिय प्रधानमंत्री जी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं, हार्दिक स्वागत करता हूं। आज झारखंड की जनता, कोलांचल की धरता माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रति आभार प्रकट करता है, जिन्होंने बरसों से जो देश हित में जो करोड़ों लोगों की मांग थी, 370 35 ए धारा समाप्त हो, जहां भगवान राम लला की जन्म, प्रभु राम का मंदिर भव्य मंदिर बने और कल ही Rajya Sabha से नागरिकता संशोधन बिल पास कर बरसों से जो मामले लटके हुए थे वो सुलझाने का काम किए।
HS NEWS के संवाददाता केशव कुमार झा ने की एनआरसी पर बीजेपी नेता शहनवाज हुसैन से खास बातचीत, एक नजर उस पर।
Citizen Amendment Bill हिंदुस्तान में जो लोग पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से धार्मिक आधार पर प्रताड़ित माइनॉरिटीज़ के लोग आए हैं, उनको नागरिकता देने वाला ये बिल है। ये देश के किसी भी व्यक्ति की नागरिकता छीनने वाला नहीं है। जो लोग नॉर्थ ईस्ट के लोगों को दुष्प्रचार का शिकार बना रहे हैं, विपक्ष के लोग, वो गलत है। जहां तक मुस्लिम भाइयों का सवाल है, उनको भी डरने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग हिंदुस्तान में आज़ादी के बाद मज़हब के नाम पर उस बंटवारे को अस्वीकार करके पाकिस्तान नहीं गए, जिन्होंने इस देश को जननी मातृभूमि माना, मादरे वतन माना, जो हिंदुस्तान में रह गए, उनको डरने की ज़रूरत नहीं है। हिंदुस्तान में किसी भारतीय मुसलमान की नागरिकता पर कोई सवाल नहीं उठा सकता। गृह मंत्री जी ने पार्लियामेंट के फ्लोर पर कहा है कि मुस्लिम भाइयों को इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। एनआरसी भी जो आएगी वो बांग्लादेशी घुसपैठियों के लिए आएगी, न कि हिंदुस्तानी मुसलमानों के लिए आएगी। इसलिए विपक्ष दुष्प्रचार कर रहा है। ये दुष्प्रचार पूरी तरह गलत है, निराधार है। इसके कोई भी बातों पर विपक्ष के यकीन नहीं करना चाहिए।
सोनिया गांधी कहा है कि कल का दिन एक काला दिन के इतिहास में लिखा जाएगा।
नहीं, काला दिन तो तब था जब देश का बंटवारा हो गया धर्म के नाम पर। ये काला दिन नहीं है, ये तो उन लोगों की ज़िंदगी में जो कालापन था, जो पाकिस्तान से भाग कर आए और उनको यहाँ पाकिस्तानी लोग कह रहे थे, उनको हमने इसके अंदर सिटीजनशिप दिया है। ये किसी की नागरिकता छीनने वाला बिल नहीं है।
नॉर्थ ईस्ट में लगातार विरोध हो रही है बिल।
नॉर्थ ईस्ट में लोगों को कहना चाहते हैं कि आप किसी के बहकावे में ना आए, ये बिल आपके खिलाफ नहीं है।
आज के लिए सिर्फ इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। धन्यवाद।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।